अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में राजनीतिक संकुलन के बिगड़ते हुए बड़े कई तरह के परिणाम हुए। उन परिणामों में एक था कि जो अमेरिका, जो विश्व की सबसे बड़ी शक्ति था और दूसरों से कई पायदान आगे था, वो साम्यवाद के प्रभाव के उपरांत पश्चिमी देशों में जो पूंजीवाद था, उसने अब ज़्यादा प्रभावित करना शुरू किया। सोवियत संघ की व्यवस्था साम्यवादी व्यवस्था कहलाती है। थोड़ा सा हम ये भी जान लें कि ये साम्यवादी व्यवस्था या सोवियत संघ की विचारधारा और अमेरिका की व्यवस्था, आर्थिक व्यवस्था यानी पूंजीवादी विचारधारा, इन दोनों में क्या अंतर है? क्या है साम्यवादी विचारधारा? साम्यवाद अर्थात जहाँ सब समान हो, समानता, आर्थिक, सामाजिक, राजनीतिक हर दृष्टि से समानता, विशेष रूप से आर्थिक दृष्टि से समानता का इसका उद्देश्य होता है। अब आर्थिक दृष्टि से समानता लाने के लिए सरकार क्या करती है? सरकार चार जो पहलू हैं, फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन जिसको कहते हैं फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन, उन चारों फैक्टर्स को अपने नियंत्रण में रख लेती है। ये चार फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन क्या हैं? लैंड, लेबर, कैपिटल और ऑर्गेनाइजेशन। अर्थात भूमि, लेबर श्रम, कैपिटल यानी पैसा, पूंजी और ऑर्गेनाइजेशन, ये सबको चलाने के लिए जो संस्थाएँ रहती हैं, इन चारों पर सरकार का पूरा नियंत्रण रहता है। यानी लैंड किसी भी व्यक्ति का नहीं होगा, प्राइवेट नहीं होगा, श्रम भी प्राइवेट नहीं होगा, सरकार का होगा। सरकार का श्रम का अर्थ क्या है? सरकार तय करती है किसमें कितना श्रम लगना है और कितना दिया जाएगा, श्रम का पगार, श्रम की वैल्यू क्या होगी। कैपिटल, पैसा, पूंजी, सारा पैसा सरकार के पास रहता है, किसी का भी निजी पैसा ऐसा नहीं माना जाएगा। और ऑर्गेनाइजेशन यानी जो इस संस्थाओं को देखती हैं, जो विभिन्न कंपनियां हैं, जो विभिन्न कार्य करती हैं देश में, चाहे वो सड़क निर्माण के हों, चाहे इरिगेशन डैम के हों, चाहे वाहनों के हों, किसी भी तरह के कार्य, उसके उत्पादन के फैक्ट्रीज, ये सब पर सरकार का पूर्ण नियंत्रण रहता है। तो साम्यवाद वह व्यवस्था जहां चारों फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन पर सरकार का पूर्ण नियंत्रण और कुछ भी चीज़ निजी नहीं।
ये है साम्यवादी व्यवस्था और इसका उद्देश्य होता है सब में समानता, समाजवाद। कोई अमीर ना हो जाए, गरीब की कीमत पर सभी लोग एक साथ बढ़ें, सभी का स्तर एक रहे, ये उद्देश्य रहता है। अमेरिका का जो पूंजीवाद विचारधारा है, अमेरिका की जो व्यवस्था है पूंजीवाद व्यवस्था, जैसा कि शब्द से स्पष्ट है, इसको कहते हैं कैपिटलिज्म। साम्यवादी विचारधारा को कहते हैं कम्युनिज्म और इस विचारधारा को पूंजीवादी विचारधारा को कहते हैं कैपिटलिज्म। कैपिटल का अर्थ राजधानी नहीं है यहाँ, कैपिटल का एक और अर्थ है, कैपिटल यानी पूंजी, धन, तो संपत्ति। तो कैपिटलिज्म मतलब ऐसी व्यवस्था जहाँ पर ये चारों फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन जिसका मैंने जिक्र किया है, ये वहाँ पर सब निजी हाथों में होता है, यानी सब प्राइवेट होता है। जमीन भी प्राइवेट हाथों में, निजी हाथों में, श्रम भी निजी हाथों में। कि श्रम की क्या वैल्यू होगी ये तय करने के लिए पूंजीपति जिसने पैसा लगाया है वह स्वतंत्र है। कैपिटल यानी पूंजी, पूंजी भी निजी होती है और जो भी कंपनियां हैं, जो भी संस्थाएं हैं जो इसे चलाती हैं, ये भी निजी होती हैं। तो सरकार के पास क्या रहता है? यदि ये सब निजी हो गया तो सरकार के पास, सरकार के पास अंतर्राष्ट्रीय मुद्दे, सुरक्षा, लॉ एंड ऑर्डर, मूल रूप से सरकार के ये कार्य रहते हैं। तो इस प्रकार हम देखते हैं दो बिल्कुल अलग-अलग विचारधाराएं हैं, एक तरीके से 36 का आंकड़ा है दोनों में। एक पूरी तरह निजीकरण में विश्वास करता है पूंजीवाद, और साम्यवाद पूरी तरह सरकारीकरण में विश्वास करता है। तो साम्यवादी व्यवस्था के सरकारीकरण की व्यवस्था जो है साम्यवादी विचारधारा के तहत सोवियत संघ में जो चल रही थी और उसके तहत जो वारसॉ पैक्ट के अन्य देश थे और उसके अलावा कुछ अन्य और देश थे जहां पर यह व्यवस्था चल रही थी, सोवियत संघ के विघटन के बाद, सोवियत संघ के जाने के बाद, सोवियत संघ के टूटने के बाद इनमें से बहुत से देशों ने तुरंत पूंजीवादी विचारधारा को अपनाना शुरू किया, क्योंकि उन्हें महसूस हुआ कि साम्यवादी विचारधारा से समाज का वैसा सुधार नहीं हुआ है जैसी अपेक्षा थी, और जबकि पूंजीवादी विचारधारा के आकर्षण से वे लोग उस तरफ आकर्षित हुए। जिस तरीके से अमेरिका प्रगति कर रहा था, जिस तरह अमेरिकन्स प्रगति कर रहे थे, जिस तरह अमेरिका के जुड़े हुए देश प्रगति कर रहे थे, अन्य देशों का सोचना था, पूर्व साम्यवादी देशों का सोचना था कि ये पूंजीवादी विचारधारा का ही परिणाम है जो वे देश इतने विकसित हो चले हैं, तो इसलिए वे उधर जाने लगे। परिणाम क्या हुआ दूसरा कि साम्यवाद के प्रभाव के उपरांत पश्चिमी देशों में प्रचलित जो नव उदारवाद और पूंजीवाद की विचारधारा थी वो और बढ़ गई।
पूंजीवादी विचारधारा खूब विकसित होने लगी, बहुत ज़्यादा फैलने लगी और उस हद तक साम्यवादी विचारधारा का पतन होने लगा, कम से कम क्षेत्रों में सीमित हो गई वो। सन उन्नीस सौ बयानबे में 1992 में साम्यवादी गुट का जो सैनिक गठबंधन था, क्या नाम था उसका? वॉरसॉ संधि, वॉरसॉ पैक्ट। आपने पढ़ा होगा वॉरसॉ कैपिटल पोलैंड का, जहाँ पर यह संधि हुई थी और सोवियत संघ और उसके मित्र राष्ट्रों ने एक संघ बनाया था नाटो के जवाब में। याद है आपको? तो ये वही, अब ये वॉरसॉ संधि को सोवियत संघ के विघटन के बाद बंद कर दिया गया, भंग कर दिया गया। पश्चिमी जगत का जो सैनिक गुट था, जिसको नाटो कहते हैं, न केवल नाटो बना रहा, न केवल नाटो अक्षुण्ण रहा, बल्कि उसके संगठन में और दूसरे देश भी जुड़ गए। वही देश जो पहले साम्यवादी व्यवस्था के विचार, विचारक थे, साम्यवादी व्यवस्था में जिनका विचार था और इसलिए जो वॉरसॉ पैक्ट के तहत थे, वॉरसॉ पैक्ट के भंग होने के बाद और सोवियत संघ के विघटन के बाद इनमें से कुछ देश नाटो के साथ जुड़ गए, तो नाटो और मजबूत हो गया और विस्तृत हो गया, उसका दायरा और बढ़ गया, विश्व के अन्य क्षेत्रों में और उसका प्रभाव फैल गया। हम किस विषय की बात कर रहे हैं? वर्चस्वता की। तो देखिए कैसे सोवियत के विघटन के साथ साथ धीरे धीरे अमेरिका का प्रभाव बढ़ रहा है, उसका प्रभाव क्षेत्र बढ़ रहा है और यही बढ़ते प्रभाव क्षेत्र को हम उसकी वर्चस्वता कहते हैं। और एक समय ऐसा आता है जब पूरे विश्व में अमेरिका का ही बोलबाला है। इससे अमेरिका और पश्चिमी देशों का सैनिक प्रभाव भी बढ़ गया, क्योंकि नाटो आखिर था क्या? मूल रूप से वो तो सैनिक संगठन था ना। तो ये सैनिक संगठन का प्रभाव, सैनिक संगठन का जोर और काफ़ी बढ़ गया। और इसीलिए आपने देखा होगा कि अमेरिका ने सोवियत संघ के विघटन के बाद कितने अन्य क्षेत्रों में सैनिक अभियान चलाए, सैनिक युद्ध लड़े आदि आदि, अपना प्रभाव मजबूत करने के लिए, जो हमने पूर्व में नक्शों में देखा है अमेरिका का बढ़ता प्रभाव। और आप देखेंगे कि ये प्रभाव, सैनिक प्रभाव 1990 के बाद तो और तेजी से बढ़ा, क्योंकि अन्य देश भी नाटो के सदस्य बनने लगे। इस अध्याय में हम अमेरिकी प्रभुत्व की प्रकृति, उसका विस्तार और साथ ही उसकी सीमाओं को भी समझने की कोशिश करेंगे। यानी अमेरिकी प्रभुत्व कितना विस्तृत रहा है, कितना प्रभावशील रहा है, कितना उसका वर्चस्व बना रहा है। और इसके साथ ही साथ हम ये भी जानेंगे कि एक ध्रुवीयता का विकास कैसे हुआ, अफ़गानिस्तान की समस्या जो अब और तीव्रतर होते जा रही है, प्रथम खाड़ी युद्ध, 9-11 के वर्ल्ड ट्रेड सेंटर घटना के विरुद्ध क्या प्रतिक्रिया हुई अमेरिका के द्वारा या विश्व के द्वारा, और इराक पर आक्रमण, इन कुछ बातों की भी चर्चा करेंगे जब हम इस एक ध्रुवीयता की बात करेंगे। तो आर्थिक एवं वैचारिक स्तर पर अमेरिका का वर्चस्व और उसके वर्चस्व को समय-समय पर मिलने वाली चुनौतियाँ, इसका भी ज़िक्र होगा। अगला बिंदु होगा कि अमेरिका के साथ, जिसे हम आ, सही मायने में संयुक्त राज्य अमेरिका कहें तो अच्छा होगा, उसके साथ भारत के संबंध कैसे रहे उसकी दास्तान हम देखेंगे, जानेंगे, ऐतिहासिक दृष्टि से क्या हमारे उसके संबंध रहे, और फिर हमारे उनके साथ के रिश्तों में जो नया दौर आया उसके परिवर्तन, कारण और परिणामों को भी थोड़ा समझने की कोशिश करेंगे। सबसे आखिरी में ये जानेंगे कि इस अमेरिकी वर्चस्व का विश्व राजनीति में क्या प्रभाव पड़ा है और यदि इसका प्रभाव ठीक नहीं है तो उससे कैसे निपटा जाए, क्योंकि एक ध्रुवी विश्व होने की कुछ समस्याएँ हैं। तो अंत में हम पढ़ेंगे अमेरिकी वर्चस्व से कैसे निपटा जाए और इस संबंध में विभिन्न राजनीतिज्ञों के या राजनीतिक विचारकों के या राजनीतिक समीक्षकों के क्या सुझाव हैं।